प्रियंका महाजन, साइंस मिस्ट्रेस, गॉर्मेंट गल्स, सीनियर से केंडरी स्कूल, लोहिया खास जलंदर, तो हड़ा बहुत-बहुत स्वागत कर दी हैं आज दी साइंस दी ओनलाइन कोचिंग क्लास वेच, बेटा आज में तो हनु करवावांगी, चाप्टर नमबर फोटीन, सोर्सिस ऑफ एनरजी, उर्जा दे सों में, दे आमसी क्यूज, ते आमसी क्यूज करन तो पहला, असी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिसकस करां तो बेटा चलो असी अपना काम स्टार्ट करने हाँ सेकेंड इस कन्वेंशनल सोर्सिस ऑफ एनरजी, उर्जा दे परंपरिक्स रोत, इस विच पत्राट बालन, जिमें कोला, पेट्रोलियम आंदे हन, कुद्रती गैस आंदी है, ए अजहे सों में हन, जिना दी बार बार तुसी वर्तो कर दे हो, ता इना दे खतम होंदा डार ब जिस तरह तुसी सूर्जी उर्जा नू, सूर्जी कुकर विच वर्त दे हो, ता उस नाल तुसी पोजन पका सकते हो, सूर्जी उर्जा नू, तुसी सोलर वाटर हीटर विच वर्त दे हो, ता पानी गरम हो जान्दा है, सूर्जी उर्जा नू, सूर्जी सैल विच वर्त द वो तिन तरांदी है, जवार उर्जा, टाइडल एनरजी, तरंग उर्जा, वेव एनरजी, समुदरी ताप उर्जा, ओशन धर्मल एनरजी, हुन जवार उर्जा की है, तरती कुम्मनगती कर दी है, ते चंदर मादे गुर्था खिच दे कारण समुदर विच पानी दा पदर चड़दा आते उतरदा रहनदा है, इस वर्थारे नू जवार पाट्टा कहनदे हैं, जवार पाट्टे विच पानी दे पदर दे चड़न आते उतरन नाल सानू जवार उर्जा मिल दी है, ते इस जवार उर्जा दी प्राप्ती समुदर दे किसे तंग खेतर उत्ते बन द निर्मान करके कित्ती जान्दी है ते इस बंदे निर्मान तों असी जवार उर्जानू बिजलेई उर्जा वीचे बदल सकते हैं सेकिंड इस तरांग उर्जा वेव एनर्जी समुदर दे कंडे दे नेडे विशाल तरंगा दी गतिज उर्जानू वी बिजली पैदा करन लेई इससे टांग नाल ट्राप कित्ता जा सकता है समुदर जमा साग्रा दे ताल दा पानी सूरज द्वारा गरम हो जान्दा है जदों की एना दे गहराई वाले पागा दा पानी सा पेखिक ठंडा हुन्दा है तापमान विच इस अंतरदी वर्तो समुदरी ताप उर्जा रुपांतरन प्लांट विच बिजली उर्जा प्रापत करन लेई कित्ती जान दी है बेटा इस विच तुसी एक खोर जीज द्यान विच रखनी है के एहे प्लांट केवल तद ही काम कर देहन जदों महा सागरान दे तल ते पानी दे तापमान अते दो किलो मिटर तक दी गहराई ते पानी दे तापमान विच वी डिग्री सेल्सियस 293 कैल्विन जान वाद दा अंतर होवे नाउ नेक्स्ट इस जियो थर्मल एनरजी पू ताप उर्जा पूमी दे अंदर परिवर्तना दे कारन पृत्वी दी पेपडी विच डुंगाई ते गरम खेत्रां विच मोजूद पिगलियां चटाना उपरवल तकेल दित्यां जान दिया हन जदों पूमी अं गरम स्थानना दे संपर्क विच ऑंदा है ताँ पाफ पैदा हुंदी है, कदे कदे इसे गरम पानी नू पृत्वी दे तालतों बाहर निकलन नू निकास मारग मिल जान्दा है, एना निकास मारगा नू गरम चश्चमा हॉट स्प्रिंग्स केहन दे हन, कदे कदे ये पाफ चटाना दे विच फस जान्दी है अटे उत्थे इस दा दबा वद जान्दा है गरम स्थानना तक पाइप पाके एपाफ नू बाहर कड लेया जान्दा है उच दबा उत्ते निकली एपाफ बिजली जनरेटरां दी टरबाइन नू कमौन दी है जिस नाल बिजली पैदा नुकलियर विखंडन विखंडन ुकलियर विखंडन कहने हन इस विच किसे पारी प्रमानू जी में यूरेनियम, प्लुटोनियम, थोरियम दे नाभिक नू कट उर्जा वले न्यूट्रोन नाल बंबारी कराके हलके नाभिकां विच तोड़े आजान्दा है जिस दे फल्सरूप बहुत विशाल मात्रा विच उर्जा मुक्त हुन्दी है उधारंदे तोर ते यूरेनियम 235 विच नूकली विखंडन दी प्रक्रिया तीमी गती वाले न्यूट्रोन दी बंबारी तो हुन्दी है ते नतीजे वजो बेरियम, क्रिप्टॉन, तिन न्यूट्रोन ते बहुत सारी उर्जा निकल दे हन उस्तों बाद है न्यूकलियर फ्यूजन, न्यूकलियर संयोजन या इसनों न्यूकली सलियन भी बोल दे हन इस क्रिया विच दो हलके न्यूकलियस प्रसपर संयोग करके एक पारी न्यूकलियस बनाँ दे हन अते बहुत मात्रा विच उर्जा पैदा हुन्दी है सूरज अंदर हाइड्रोजन दा हीलियम विच परिवर्तन न्यूकली सलियन दी उधारन है बेटा असी अपने आमसी क्यों शुरू करने हाँ First question is The minimum speed of wind necessary for the working of wind generator to produce electricity is Porn generator तों बिजलाई उर्जा बनान लाई Porn दी चाल दा काट तों काट मान होवेगा Options are 15 km per hour, 25 km per hour, 35 km per hour, 45 km per hour बेटा इस दा राइट आंसर है 15 km per hour Porn generator तों बिजलाई उर्जा बनान लाई Porn दी चाल दा काट तों काट मान 15 km per hour होना चाहिदा है Second question is Which of the following undergo nuclear fusion reaction? हेट लिख्या विच्चों केड़ा nuclear सयोजन क्रिया विच हिस्सा लेंदा है Options are uranium, deuterium, barium, krypton बेटा इस दा सही आंसर है B, deuterium जेडा deuterium है वो hydrogen दा एक isotope है जेडा nuclear सयोजन क्रिया विच हिस्सा लेंदा है Now third question is One mega electron volt of nuclear energy is equivalent to Nuclear energy दा एक mega electron volt बराबर हुन दा है बेटा इस दा option जेडा है एक option राइट option है एक mega electron volt 1.6 multiplied 10 raise to the power minus 13 joule दे बराबर हुन दा है एक तुसी याद रखने The value of solar constant is सूर्जी स्थिर अंक दा मान है सूर्जी स्थिर अंक दा मान हुन दा है 1.4 kilowatt per meter square C option is right option C answer तो हड़ा right answer है Fifth question One atomic mass unit is equivalent to an energy of dash एक प्रमानुपुंज इकाई dash उर्जादे बराबर है Options are 931 electron volt, 9.31 electron volt, 1 mega electron volt, 931 mega electron volt बेटा इस दा right option है D option 931 mega electron volt एक atomic mass unit, एक प्रमानुपुंज इकाई 931 mega electron volt दे बराबर हुन दी है Now next question is जा विच बदलिया जानदा है Next question Which of the following is used as moderator in the nuclear reactor? हेट लिख्या विच्चों केडा nuclear reactor विच moderator दे तौरते वर्थया जानदा है Options are Liquid sodium, boron, graphite, carbon dioxide बेटा, moderator एक अजेहा material हुन दे है जेडा neutrons दी speed नू कटा दिन दे Nuclear reactor विच जेडे neutrons पैदा हुन दे हान उना दी speed नू कटा लई असी moderator दे तौरते graphite नू वर्थ दे हा So, C option is right option, graphite Next question is If the solar constant is 1.4 kilowatt per meter square Then the solar energy received by 1 meter square area in 1 hour is जे कर सूर्जी स्थिर अंक 1.4 kilowatt प्रती meter square है ता 1 meter square खेतर फल 1 कंटे विच किन्नी सूर्जी उर्जा प्रापत करेगा Options are 5040 joule, 504.0 kilojoule, 5040 kilojoule, 5 kilojoule बेटा इस दी explanation है त्याननाल समझो Solar constant सानु दित्ता होया है 1.4 kilowatt per meter square Area खेतर फल सानु दित्ता होया है 1 meter square हुन सानु पता है 1 watt 1 joule प्रती सेकिंड दे बराबर हुन दे ते 1.4 kilowatt प्रती meter square नो तुसी 1.4 kilojoule प्रती सेकिंड प्रती meter square लिख सकते हो क्योंकि watt दी जगाते आसी joule प्रती सेकिंड लिख सकने हाँ हुन एक meter square जेडा खेतर फल है वो उर्जा प्रापत करदा है एक सेकिंड विच 1.4 kilojoule ता एक meter square खेतर फल एक कंटे विच किन्नी उर्जा प्रापत करेगा असी ऐ पता करना है तो हाँनों सारे नों पता है इक कंटे विच छती सो सेकिंड हुन दे हान 1R is equal to 3600 seconds ते बेटे 1.4 kilojoule उर्जा नों तुसी छती सो सेकिंड नाल multiply कर दो गुना कर दो तो हाट डेको लाएगा 5040.0 kilojoule पॉइंट तो बाद 0 दी कोई value नहीं इस करके तो हाटा right answer होएगा 5040 kilojoule which is C option, so C option is right option Now next question is, the natural gas mainly consists of कुदृती गैस दा मुख का टक है options are methane, ethane, propane, butane बेटे जडी कुदृती गैस हुन दी है उस दा मुख का टक मिथेन है so A option is right option 10th question, LPG mainly consists of LPG दा मुख का टक है options are butane, ethane, methanol, bromopropane ते बेटा इस दा answer है A, butane LPG दा मुख का टक बुटेन हुन दी है now next question is, which of the following fuels has the highest calorific value हेठा दित्ते गए बालना विच्चों सब्तों वद कलोरी मान किस दा है options are natural gas, कुदृती gas, methane, hydrogen gas, biogas बेटा इस दा राइट option है C, hydrogen gas hydrogen gas दा किलोरी मान सब्तों वद है next question, there are four fuels which all contain only carbon and hydrogen the fuel having highest calorific value will be one which has सादे कूल चार बालन हन, जिना विच्च सिर्फ carbon अते hydrogen मुझूद हन जिस बालन दा किलोरी मान सब्तों वद होवेगा, उस विच्च होवेगा A option, more of carbon but less of hydrogen, carbon वद ते hydrogen कट B option, less of carbon but more of hydrogen, carbon कट ते hydrogen वद C option is, equal amount of carbon and hydrogen, carbon अते hydrogen दी समान मातरा D option is, none of these, इना विच्चों कोई नहीं बेटा, B option is right option, जिस बालन विच्च, less carbon ते वद hydrogen मतलब कट carbon ते वद hydrogen होवेगा, उस दा किलोरी मान सब्तों वद होवेगा So B option is right option, now 13th question is, the part of box type solar cooker which is responsible for producing greenhouse effect is, बाग्स नुमा सूर्जी कुकरदा केरा पाग हरा कार प्रभाव पैदा करदा है, options are, plain mirror reflector, समतल दरपंदा परा वर्तक तल, black coating inside the box, box दी अंदरूनी काली परत, glass sheet cover, कच दा sheet cover, right option is C option, glass sheet cover, कच दा sheet cover जेडा है, ओ सूर्जी कुकर विच्च हरा कार प्रभाव पैदा करदा है, now 14th question is, the major cause of environmental pollution is the use of वाता वरन विच्च परदूशन दा सब तो मुख कारण दैश दी वर्तो है, options are, hydrogen as fuel, बालन दे रूप विच्च hydrogen, B is biomass energy, जीवपुंज उर्जा, C is ocean energy, समुदरी उर्जा, D is fossil fuels, पत्राट बालन, so is the D option है जेडा, ओ राइट option है, fossil fuels, पत्राट बालन, वाता वरन विच्च परदूशन दा सब तो मुख कारण हन, बेटा हून तो हड़े लई, कुछ revision work ते कुछ homework है, तुसी सब तो पहला अपना chapter चंगी तरह रीट कर लाना है, उस तो बाद तुसी सारे important points चंगी तरह रिवाइस कर लाने हन, ते फिर MCQs नू काट तो काट दो बार practice जरूर करना है, ते बेटा हून मिननू लगदा है, तो हानू एट topic बहुत चंगी तरह clear हो गया है, उमीद कर दी हाँ, तुसी अपने इस topic नू चंगी तरह रिवाइस भी कर लोगे, All the best for your examination बेटा, be focused, be hard working, you will definitely achieve your aim, thank you very much.